हेलो, हाँ भाई बच्चों कैसे हो? उम्मीद है कि सब अच्छे ही होंगे। हम अब अपने पास में डीटीएस जो हमारे पास में है MINOR Test Series, इसका अपने पास में चौदहवां पेपर जो है फोर्टीन्थ नंबर, इस लास्ट पेपर है, इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो देखिएगा डियर, पहला क्वेश्चन है कि स्मॉलेस्ट जो डीएनए फ्रेगमेंट है should be arrange toward during agarose gel electrophoresis. तो पॉजिटिव की तरफ अपने पास में स्मॉलेस्ट फ्रेगमेंट होगा, क्योंकि पॉजिटिव अट्रैक्ट करेगा और नेगेटिव क्या करेगा, उसको रिपल करेगा। तो यहाँ पर सबसे छोटा सबसे दूर चला जाएगा, तो वो कहाँ होगा, एनोड की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि which one of the following is a case of wrong matching, मतलब अपने पास में गलत मिलान कौन है। Micro propagation in vitro production of plant in large number, in vitro बिल्कुल सही बात है, मतलब बॉडी के बाहर अपने पास में किया जाता है, इन विट्रो है। Callus unorganised mass of cell produced in tissue culture, बिल्कुल सही बात है। कायिक संकरण में अपने पास में हम क्या करते हैं, somatic hybridisation fusion of two dissolve cells, बिल्कुल सही बात है। थर्ड के बाद में फोर्थ रॉन्ग हो जाएगा। Vector DNA site of tRNA synthesis नहीं होती है, वेक्टर डीएनए पर हम कोई भी जीन अपने पास में इंट्रोड्यूस कराते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं बच्चों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में आता है question number 138, which of the following is not tool of genetic engineering. Genetic engineering अभियांत्रिकी का टूल नहीं है। वेक्टर फॉरिजन जीन एंजाइम है, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म प्रोडक्ट है, टूल्स नहीं है। नेक्स्ट की बात करते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास में आता है, हाँ तो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, crown gall disease in plant is caused by. Crown gall disease जो होती है वो अपने पास में प्लांट में किसके द्वारा होती है, तो ये बीमारी जो होती है वो बैक्टीरिया द्वारा होती है। सीधी सी बात है कि बैक्टीरिया ये डिजीज करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद में अपन बात करते हैं cosmid and phasmid are. Cosmid और फाज्मिड आर्टिफिशियली बनाए गए वेक्टर है, तो अपने पास में क्या है, हाइब्रिड वेक्टर है, जिसमें बैक्टीरिया का डीएनए और अपने पास में वायरस का डीएनए जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो नेक्स्ट की बात करते हैं अपने पास में, और नेक्स्ट हमारे पास में क्वेश्चन है वो है question number one forty one, how many copy of plasmid में प्रेजेंट इन बैक्टीरियल सेल। तो बैक्टीरियल सेल में कहा एनसीईआरटी की लाइन है, 15 से 100 के लगभग अपने पास में कॉपियां बैक्टीरियल सेल में प्लाज्मिड की प्रेजेंट हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है बच्चों, match the column first to column second for GMO. तो जीएमओ के बारे में बात कर रहा है, तो सबसे पहले हम काऊ को मिला देते हैं, रोजी काऊ है। फिश जो है अपने पास में ऐसे कोई फिश है नहीं जो जीएमओ से बनाई गई। अपने पास में एंडी जो है ये अपने पास में बंदर है बेटा, मंकी है।
बोनी जो होती है फिश होती है, डोली शिप है, ठीक है, तो डोली शिप है। तो ए में अपने पास में सेकंड है, बी में अपने पास में क्या है, थर्ड। तो ए में सेकंड, बी में थर्ड। और अब फिश की बात करें तो ये दोनों ही फिश की कैटेगरी है, बोनी और सालमोन, ठीक है। तो अपने पास में बोनी और सालमोन जो है ये फिश की कैटेगरी है। तो ए में सेकंड, बी में थर्ड, तो ए में सेकंड बी में थर्ड के हिसाब से अपने पास में फर्स्ट आंसर आ गया सालमन फिश। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में है, consider the following animal human, monkey and rat. Consider the following animal human, monkey and rat, which is the sequence of animal during vaccine safety test and their use. ठीक है, वैक्सीन सेफ्टी टेस्ट और इसके यूज के लिए कौन सा अपने पास में उपयोगी है, तो उसके अंदर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले रैट पे लिया जाता है, तो सी, फिर मंकी और फिर किसके ऊपर बेटा, ह्यूमन के ऊपर। तो सी बी ए अपने पास में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर हम बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि इंडिया के अंदर अपने पास में आ, कितनी पुनर्योगज औषधियों को चिन्हित की गई है, तो ये अप्रोक्स अपने पास में एनसीईआरटी का डेटा है, ट्वेल्व के लगभग ये है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं, curd and cheese formation are related with. तो बेटा कर्ड और चीज का फॉर्मेशन जो होता है वो पुरानी बायोटेक्नोलॉजी, ट्रेडिशनल बायोटेक्नोलॉजी का अपने पास में सिस्टम है पुराने टाइम का, तो ट्रेडिशनल बायोटेक्नोलॉजी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बेटा, तो आपसे पूछा है सीक्वेंस ऑफ सक्सेशन, अनुक्रमण, अनुक्रमण किसी खाली स्थान पर स्टार्ट होता है, तो सीक्वेंस आपसे पूछा है। तो सबसे पहले लाइकेन आती है बेटा, फिर मोसेज आती है, फिर ग्रासेज आती है, हर्ब बोलते हैं, फिर शर्ब और फिर अपने पास में ट्री। तो पहला ही अपने पास में सीक्वेंस सही है, तो आंसर will be first. हाँ तो बेटा अब अपने पास में नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैच the column first को कॉलम सेकंड से अपने पास में मिलाना है। सेटलर काउ के बारे में आपसे बात की गई है, तो ओवर एक्सप्लोटेशन से एक्सटिंक्ट हुई। सिचलिड जो फिश है वो नेटिव स्पीसीज हो गई अपने पास में विक्टोरिया लेक की, विक्टोरिया लेक की स्थानीय प्रजाति हो गई। नाइल पार्च वहां पर डाली गई है, इंडियन फिश से भी रिलेटेड है ये। पार्थेनियम जो है एलियन स्पीसीज हो गया और डोडो जो है वो मोर्सिस का हो गया। तो आंसर will be first. अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर अपने पास में वन फोर्टी सेवन के बाद में question number one forty eight, characteristic feature of biodiversity hot spot is are. ठीक है, high level of species richness, बिल्कुल सही बात है, हॉट स्पॉट में हाई लेवल स्पीसीज रिचनेस का होता है। हाई डिग्री ऑफ एंडिज्म, बिल्कुल सही बात है। और face high risk of extinction, ठीक है, तो अपने पास में ये जो है ये भी सही बात है, अपने पास में एक्सटेंशन के ज्यादा लिप्त अपने पास में होते हैं, तो इसलिए आंसर हमारे पास में क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं अपने पास में, which of the following pair of ex situ conservation. Ex situ conservation का मतलब होता है कि उस जगह से निकाल करके किसी दूसरी जगह पर डाल दिए गए, तो उसमें अपने पास में बॉटनिकल गार्डन आता है, जूलॉजिकल पार्क, <coughs> हर्बेरियम नहीं आता, ठीक है। वन्य wild safari park, seed bank, hot spot, hot spot is the not of part, ठीक है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज नहीं है, ठीक है। Tissue culture, gene bank and cryo preservation, तो ये हमारे पास में आ, किसके एग्जाम्पल हो जाएंगे, बाह्य स्थानीय संरक्षण के। हर्बेरियम में बच्चों अपन संरक्षित नहीं करते हैं, तो ये अपने पास में संरक्षण करने का कोई भी पार्टिसिपेट नहीं करता। नेक्स्ट की बात आ रही है, which of the following statement is wrong, कौन सा क्वेश्चन गलत है, कथन जो है वो गलत है। पहला है electrostatic precipitator is almost widely use to removing particulated matter, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। एएसपी पार्टिकुलेटेड मैटर को हटाती है, मार्जक एसओटी जैसी गैसों को हटाता है, स्क्रबर can remove SOT जैसी गैस, सही बात है। पार्टिकल साइज 2.5 माइक्रोमीटर और more in diameter responsible for causing the great harm of, नहीं, इससे कम साइज के पार्टिकल हमारे पास में क्या करते हैं बेटा, हानि पहुंचाते हैं, 2.5 से ज्यादा वाले नहीं पहुंचाते, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 151 हमें क्या कह रहा है, 151 की अपन बात करते हैं, तो 151 देखिएगा, lake can choke to death due to, झील की दम घुट करके मरने का कारण है, तो अपने पास में increase to prime contaminate nitrate और फॉस्फेट, बिल्कुल सही बात है भाई, नाइट्रेट और फॉस्फेट का अपने पास में अमाउंट बढ़ना, ठीक है, और फिर अपने पास में शैवाल की अत्यधिक ग्रोथ, बिल्कुल सही बात है। ऑक्सीजन का जो डिजोल्व ऑक्सीजन है उसका अमाउंट कम होना, ये भी सही बात है, तो ऑल ऑफ these आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं, identify A and B in given figure that show effect of sewage on some important character in the river, ठीक है। देखो बच्चों, आपको पता है कि पहले अपने पास में जो ये थी ये धीरे धीरे कम हुई, वापस बढ़ती गई, तो ये डिजोल्व ऑक्सीजन है, और बीओडी पहले बढ़ी और फिर कम होती गई, क्योंकि बैक्टीरिया जब पदार्थों का डाइजेशन करते हैं तो वो अपने पास में बीओडी इंक्रीज डिक्रीज इंक्रीज करते हैं, क्योंकि वो वाटर में जो घुली हुई ऑक्सीजन है उसको अपने पास में खींचते हैं और बीओडी को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। तो आंसर will be अपने पास में ए है डिजोल्व ऑक्सीजन, बी है बीओडी, तो फर्स्ट आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, consider the given figure relative contribution of various green house effect to total global warming and identify A B C D, ठीक है। ए बी सी डी में आपको पता है मैक्सिमम 60% जो है वो कौन है, सी ओ टू है, 20% सी एच फोर है, ठीक है, और फिर अपने पास में सी एफ सी है, और फिर अपने पास में कौन है बेटा, एन टू ओ है, ठीक है। तो अपने पास में सी ओ टू, सी एच फोर और C F C, N two, answer third हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में जो है वो ठीक है। Enhance of green house effect is due to, बढ़ते हुए ग्रीन हाउस प्रभाव का कारण है। तो सीएफसी और C H four C O two तो ग्रीन हाउस गैस ही है, तो इनका ज़्यादा उत्सर्जन है, और ऑल्सो ड्यू टू डिफॉरेस्टेशन, तो अपने पास में डिफॉरेस्टेशन के कारण भी ये होता है। तो आंसर अपने पास में क्या आ जाएगा, फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि CNG is better than diesel because it, CNG diesel से बेहतर क्यों है? क्योंकि यह अच्छे से जलता है, सही बात है, डीजल की तरह नहीं, डीजल से सस्ता भी होता है और इसमें कुछ मिलाया भी नहीं जा सकता, बिल्कुल सही बात है। तो ऑल ऑफ these अपने पास में आंसर चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं बेटा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में ये बना हुआ है। तो अब इस क्वेश्चन में अपने पास सबसे पहले की बात करें तो सबसे पहले मैक्सिमम जो है वो कौन है बेटा, इंसेक्ट है, ठीक है। इंसेक्ट के बाद में अपने पास में जो इंसेक्ट है, इंसेक्ट के बाद में डी जो है वो अदर एनिमल हो जाएंगे, तो बी मोलस, सी क्रस्टेशियन और डी अदर अपने पास में प्राणियों का समूह हो जाएगा, ठीक है। तो ये एनसीईआरटी का डायग्राम है। नेक्स्ट की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 147, ये क्या कह रहा है, which of, which one of following area in India is hot spot biodiversity. India में कौन से कौन से एरिया जो है वो बायोडाइवर्सिटी के हॉट स्पॉट माना जाता है? तो आपको पता है कि जो वेस्टर्न घाट है ये तो माना नहीं जाता, वेस्टर्न घाट अपने पास में इंडिया में श्रीलंका, इंडो बर्मा, हिमालय और वेस्टर्न घाट तीन हॉट स्पॉट है। नेक्स्ट की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में आता है बेटा, स्तंभ ए को स्तंभ बी से आपको मिलान करना है। Match the animal given column A to column B. Dodo है, ये आपको पता है मॉरिशस का डोडो है, ठीक है। और अपने पास में क्वेगो है अफ्रीका की है, थाइसेलियन ऑस्ट्रेलिया की है, और सेटलर काउ अपने पास में क्या हो जाएगी, रसिया की हो जाएगी। तो इससे अपने पास में मैच कर लेते हैं। तो डी में अपने पास में सी, फर्स्ट में सी होता है, ठीक है, सेकंड में ए, ठीक है, और थर्ड में अपने पास में बी, ठीक है, और थाइसेलियन ऑस्ट्रेलिया की है, तो ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में आता है, India has only 2.4% of the world land area but it contributed the part of global diversity. Bharat विश्व का 2.4% स्थल रखता है, लेकिन जैव विविधता का 8.1% रोल प्ले करता है, इसलिए भारत 12 मेगा डाइवर्सिटी वाले क्षेत्रों में से एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे, consider the following statement and select the correct option that fill in the blanks.
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और रिक्त स्थानों का विकल्प चुनिए। Food chain begins with host and usually end the parasite, ठीक है, होस्ट से स्टार्ट होती है, पैरासाइट की तरफ जाती है, तो पैरासिटिक फूड चेन होती है बेटा, ठीक है। The sequence successional stage in sand, poosmosere, sand पर जो होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, poosmosere. Breakdown of detritus into small particles by earthworm is called fragmentation. Earthworm के द्वारा ब्रेकडाउन करना क्या कहलाता है, फ्रेगमेंटेशन कहलाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बेटा, अपने पास में है फूड वेब, ठीक है, reducing adaptability and competitiveness of organism, नहीं ये बढ़ाते हैं क्योंकि अपने पास में बहुत सारे ऑर्गेनिज्म का ग्रुप इसके अंदर आता है। मोनोफेगस नहीं है, मोनोफेगस का मतलब एक ही तरह के जीव होते हैं, बाकी इसमें तो ये तो बहुत ज़्यादा मल्टीफेगस हो जाएगा। Constant of number of food chains interlink at various trophic level, विभिन्न प्रकार की फूड चेन जो होती है अलग अलग ट्रॉपिक लेवल पर आकर के मिलती है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, Nile perch when introduced in Lake Victoria of South Africa resulted in, दक्षिणी अफ्रीका की विक्टोरिया झील में नाइल पार्च को लगाया गया तो परिणाम स्वरूप वहां पर जो रहने वाली स्थानीय मछली थी सिचलिड मछलियां, इनकी प्रजाति वहां से क्या हो गई बेटा, विलुप्त हो गई, ठीक है, तो फोर आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे दिया हुआ है relative contribution of various greenhouse gases to total global warming is given, correctly match them, select option. विभिन्न ग्रीन हाउस गैसों को संपूर्ण ग्लोबल वार्मिंग में योगदान दिया गया, उनका सही मिलान कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो देखिए बेटा, सीएफसी आपको पता है सबसे ज्यादा CO2, फिर अपने पास में CH4, फिर अपने पास में सीएफसी और सबसे कम N2 मिल गया। तो इस तरह से आप इसका मैच कर लिए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं, आपसे कह रहा है which one of the following is most widely used to remove over 99% particulated matter present in the exhibit from thermal power plant, ठीक है, जो अपने पास में थर्मल पावर प्लांट से निकलने वाले कणिकीय पदार्थों का 99 से अधिक परसेंट हटाने में काम आता है, तो वो आते हैं बेटा ईएसपी स्क्रबर, जो पार्टिकुलेटेड मैटर को वहां से क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। नेक्स्ट की बात करते हैं तो the gene R O P present in PBR 322 cloning vector code for, PBR 322 में उपस्थित अपने पास में आरओपी जीन किसको कूटलेखित करती है, तो आरओपी रेप्लिकेशन ओरिजिन पॉइंट होता है एक तरह से। तो प्लाज्मिड की प्रतिकृतिकरण के लिए जो प्रोटीन बनेगी, रेप्लिकेशन के लिए जो प्रोटीन बनेगी, उसको अपने पास में क्या करेगी, कोड करेगी। क्वेश्चन नंबर 65 के बाद में 67, the follow chart of given represent the process of recombinant DNA technology, identify A B C and D. तो ए क्या है बेटा, ए अपने पास में कोई भी रेस्ट्रिकेशन एंडोन्यूक्लियेज है जिससे काटा गया है, और बी भी हमारे पास में क्या है, रेस्ट्रिकेशन एंडोन्यूक्लियेज। दोनों को सी अपने पास में जो है वो जोड़ता है, तो सी अपने पास में डीएनए लाइगेज हो गया, और डी ट्रांसफर करता है तो ये अपने पास में ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। तो ए और बी रेस्ट्रिकेशन एंडोन्यूक्लियेज, पहला ऑप्शन गलत हो गया। एक्सो है, इन दोनों में एंडो है, ये भी एंडो है, ये भी एंडो है। सी जो है हाइड्रोलाइजेज गलत हो गया, सी डीएनए लाइगेज है, आंसर अपने पास में क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारे पास में वो क्या कह रहा है हमें, वो कह रहा है which of the following is required to perform polymerase chain reaction. PCR के लिए क्या क्या रिक्वायर्ड होता है? पीसीआर में प्राइमर चाहिए, डीएनए एनटीपी चाहिए, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट चाहिए, डीएनए पॉलीमरेज चाहिए, ठीक है, न्यूक्लिएज नहीं चाहिए, मैग्नीशियम और डीएनए चाहिए। तो हमारे पास में आंसर क्या हो जाएगा, फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है भाई, Flavr Savr tomato variety of tomato which remain fresh for longer period than normal tomato variety. टमाटर की फ्लेवर सेवर किस्म लंबे समय तक सामान्य किस्म से ताज़ा रहती है क्योंकि उसके अंदर पॉलीग्लैक्टोयूरिनेज जो एंजाइम है उसकी मात्रा क्या हो जाती है बेटा, कम हो जाती है, क्योंकि ये एंजाइम अपने पास में फसल को पकाने का काम करता है और इसके जीन को इनहिबिट कर दिया जाता है तो इसका अमाउंट कम हो जाता है और ये अपने पास में फसल लंबे समय तक रहती है। Which of the following is known as molecular scissor? तो मॉलिक्यूलर सीजर तो आपको पता है कि रेस्ट्रिकेशन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम है, ये अपने पास में उनको काटने का काम करते हैं, तो ये मॉलिक्यूलर सीजर है। इसके बाद में TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens is modified to use to suitable vector for. TI plasmid को हम सुटेबल वेक्टर के रूप में यूज कर सकते हैं पादप कोशिका में जीन स्थानांतरण के लिए। तो टीआई प्लाज्मिड जो है वो पादप कोशिका में जीन स्थानांतरण के लिए यूज आता है। The first discovered restriction endonuclease enzyme है, फर्स्ट डिस्कवर्ड जिसको हिंड सेकंड के नाम से जाना जाता है, एनसीईआरटी लिखती है बेटा। फर्स्ट सेपरेट अलग था, फर्स्ट डिस्कवर्ड जिसको सबसे पहले देखा गया वो कौन है, हिंड सेकंड, तो आंसर फॉलो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है कि भाई which one is known as super bug. Super bug जो आनंद मोहन चक्रवर्ती ने बनाया था, स्यूडोमोनास पुटेटा था, ये अपने पास में ऑयल ईट करता था, समुद्र में जहाज वगैरह के कारण से जो ऑयल फैल जाता था उसको रिमूव करने का काम करता था, तो स्यूडोमोनास पुटेटा।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में है बेटा, select the correct difference between standing crop and standing state. Standing crop जो है खड़ी फसल और स्टैंडिंग स्टेट मतलब खड़ी अवस्था। खड़ी फसल में हम कार्बनिक पदार्थों को इंक्लूड करते हैं बेटा, और खड़ी अवस्था में हम अकार्बनिक पदार्थों को इंक्लूड करते हैं। तो अकार्बनिक पदार्थ और कार्बनिक पदार्थों के बारे में अपने पास में करेक्ट स्टेटमेंट, करेक्ट डिफरेंस छाटना है। स्टैंडिंग क्रॉप इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट बिल्कुल गलत है। It represent part of non living नहीं, लिविंग मटेरियल है। It can not be calculate between living and non living component, ठीक है। और ये का अपने पास में यह जीवित और अजीवित घटकों के मध्य प्रभावित नहीं, प्रभावित नहीं हो सकती और ये प्रभावित हो सकती, ये बिल्कुल सही है। क्या होता है कि जो इनऑर्गेनिक मैटर है वो अपने पास में सोइल में भी चला जाता है, वापस लिविंग में आ जाता है, तो वो एक दूसरे में ट्रांसफर हो सकता है, जबकि नॉन लिविंग, लिविंग जो मैटर है वो कभी भी दूसरे में नॉन लिविंग में ट्रांसफर नहीं हो सकता। नॉन लिविंग लिविंग और नॉन लिविंग में ट्रांसफर हो सकता है, ठीक है। और इसका आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, आरेख पर विचार कीजिए। और बेटा ये अपने पास में हलमोट्ज वाला ग्राफ आ गया, ठीक है। तो अपने पास में इस आरेख में लॉग पैमाना प्रदर्शित करता है, बिल्कुल सही बात है। वाई एक्स ये है और ये इंटरसेप्टेड हो जाएगा। एरिया क्या है, एक्स एक्स पर वाई बराबर एम एक्स प्लस अपने पास में सी की इक्वेशन है, ठीक है। तो जितने ज्यादा ग्राफ की ढाल होगी, जितनी ज्यादा ग्राफ के अंदर स्लोप होगी, उतना ही स्पीसीज रिचनेस क्या होगा, बढ़ता जाएगा। Increase the species diversity with area, decrease the species diversity with area, ठीक है। एक कह रहा है कि एरिया के साथ डाइवर्सिटी होती है वो इंक्रीज हो रही है, और एक कह रहा है कि डिक्रीज हो रही है एरिया के साथ। दूसरा कह रहा है लेस डाइवर्ज एरिया है, और तीसरा कह रहा है लेस इन कम्युनिटी डाइवर्सिटी, समुदाय विविधता में क्षति करना। तो लोग अपने पास में ये करता है कि भाई हम लोग लेकर के ये बता सकते हैं कि एक निश्चित समय तक एरिया के साथ में डाइवर्सिटी इंक्रीज होती है, ठीक है, क्योंकि सीधी रेखा आ जाती है तो हम उससे ये कैलकुलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बेटा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में identified label area X Y Z from the given pie chart representing the portion of global biodiversity of plant, ठीक है। तो सबसे ज्यादा अपने पास में जो है वो फंजाई है बेटा, फिर अनावर्त बीजी है, और फिर ये आप जेड और एक्स अपने पास में मिला लोगे, ठीक है। तो फंजाई सबसे ज्यादा है, तो टेरिडोफाइटा, एंजियोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म, तो एक्स अपने पास में वाई, वाई फंजाई है, ठीक है, और जेड एंजियो नहीं है, जेड मोसेज हो जाएगा, एंजियोस्पर्म, ठीक है, तो फोर्थ आंसर हो गया। डायग्राम है, आप उसको अपने पास में मिला लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं, which one is the not example of in situ conservation. In situ conservation का एग्जाम्पल कौन है? होम गार्डन और बॉटनिकल गार्डन दोनों ही घर से, होम गार्डन तो अपने पास में चलो हम घर में बना लेंगे <coughs> लेकिन बॉटनिकल गार्डन जो है वो घर में, घर में नहीं बना सकते, वो एक्स सिटू कंजर्वेशन का एग्जाम्पल आते हैं, तो आंसर फोर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 177 हमें क्या कह रहा है, ये हमारे पास में वापस से ग्राफ आ गया, तो इसमें कह रहा है उपरोक्त ग्राफ जातीय समृद्धि व क्षेत्र के बीच संबंध दर्शा गया है जो आयताकार अति अति परवलय है। लघुगणक पैमाने पर यह संबंध सीधी रेखा दर्शाता है, सीधी रेखा की ढलान अधिक होगी, जो सबसे ज्यादा अधिक होगी वो उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में होगी, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में होगी स्लोप मैक्सिमम, क्योंकि वहां पर बायोडाइवर्सिटी क्या होती है, मैक्सिमम होती है। नेक्स्ट की बात करते हैं, exploring molecular genetic and species level diversity for product of economic importance is called. आर्थिक महत्व उत्पादों का आणविक व जातीय स्तर पर विविधता की खोज कहलाता है, इसको बायो सस्पेक्टिंग कहते हैं, तो यह अपने पास में हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि भैया ये ग्राफ दिया गया है, choose the correct option right given flow chart phosphorus cycle. तो फॉस्फोरस साइकिल के बारे में आपको करेक्ट देखना है। तो रॉक से मिनरल आए, ये क्या हो गया बेटा, सोइल सॉल्यूशन में आए, सोइल सॉल्यूशन से अपने पास में अपटेक कर लिए गए और रन ऑफ हो गए, ठीक है, और ये अपने पास में किस में हो गए बेटा, प्रोड्यूसर में हो गए, और इसके बाद में प्रोड्यूसर को कौन खा गए, कंज्यूमर। तो ए सोइल सॉल्यूशन, ठीक है, पर आ, हम देखें तो इसमें थोड़ा सा गड़बड़ की गई है, ठीक है। ए जो है, सी अपने पास में कौन है, प्रोड्यूसर है, ठीक है, बी कंज्यूमर है और ए सोइल सॉल्यूशन है, तो आंसर हमारे पास में हो जाएगा फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80, कह रहा है कि the correct sequence of making a cell competent for transforming with recombinant DNA, कि भाई आप सेल को कैसे रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाने के लिए प्रेरित कर सकते हो, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। सिंपल सी बात है, ट्रीट विद डाइवेलेंट आयन, पहले डाइवेलेंट आयन से ट्रीट करो, उसके बाद में उसको इंक्यूबेशन करवाओ और फिर उसके बाद में उसको आइस में रख दो, फिर हीट सोक दे दो, तो अपने पास में answer will be first. Clear है? तो ये हमारे पास में फर्स्ट आंसर इसका हो जाएगा। तो इस तरह से अपने पास में इस चैप्टर को हमने कंप्लीट कर लिया है, ठीक है, इसका सॉल्यूशन कंप्लीट कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट पेपर के साथ में मिलते हैं।